करेंगे क्लास ट्वेल्थ ncert की एक्सरसाइज Ex.10.4 को। तो Ex.10.4 में हम पढ़ेंगे क्रॉस प्रोडक्ट के बारे में, ठीक है। इससे जो लास्ट वीडियो थी उसमें हमने किया था डॉट प्रोडक्ट के बारे में, और अब अब हम करेंगे क्रॉस प्रोडक्ट के बारे में। तो देखो सबसे पहले तो डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट में क्या डिफरेंस है उसको जान लेंगे। तो ये रहा हमारा डॉट प्रोडक्ट, ठीक है, और एक साइड हम ले लेंगे क्रॉस प्रोडक्ट, ये आपका आ गया क्रॉस प्रोडक्ट, क्लियर है। अब देखो हमारे पास फर्स्ट कंडीशन क्या थी, जब हमने डॉट प्रोडक्ट में किया था तब हमारे पास फर्स्ट कंडीशन में था कि ए डॉट बी जो है हमारा, यानी कि A vector dot B vector, ये हमारा कहलाता है स्केलर, ठीक है, ये हमारा होता था स्केलर। लेकिन अब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर A vector into B vector, ठीक है, क्रॉस प्रोडक्ट का मतलब क्या है, मल्टीप्लाई, तो यहाँ पर आ जाएगा A into B equal to A आ जाएगा वेक्टर, ठीक है, इसको हम क्या बोल देंगे कि ये वेक्टर है। सेकेंडली हमारे पास क्या आएगा, अगर हमारे पास यहाँ पर डॉट प्रोडक्ट में क्या होता था, A vector dot B vector होता था, तो उसको हम लिख सकते थे कि B vector dot A vector, ठीक है। लेकिन यहाँ क्या होगा, A vector cross B vector लिखेंगे तो इसका जब हम उल्टा लिखेंगे तो minus B vector into A vector हो जाएगा, ठीक है। अब उसी तरह थर्ड पॉइंट की हमने जब बात की थी वहां पर हमने लिया था cos theta equals to A vector dot B vector और divided by magnitude of A into magnitude of B, ठीक है। और यहां पर क्या हो जाएगा, यहां पर अब यहां पर कोस था तो यहां पर हो जाएगा साइन थीटा इक्वल टू, अब यहां पर तो A vector dot B vector था, लेकिन यहां पर क्या हो जाएगा, मैग्नीट्यूड हो जाएगा दोनों का, ठीक है, magnitude of A vector, A vector multiply B vector, clear है इतना। और अपोन में क्या रहेगा, divided by magnitude of A vector into magnitude of B vector. ये चीज जो हमारी है, ठीक है, ये हमारी सेम रही, डिवाइड में जो है दोनों चीजें हमारे दोनों तरफ सेम रही, लेकिन हमारी जो ऊपर की चीजें थी वो चेंज हो गई, ठीक है। अब बात करते हैं फोर्थ पॉइंट की। तो फोर्थ पॉइंट हमारा है, अगर हमारा A dot A vector dot sorry A vector perpendicular अगर हमारा बी वेक्टर होता था, ठीक है, तो हम उसे बोल देते थे कि A vector dot B vector equal to zero होगा, ठीक है। और यहां पर क्या कंडीशन आ जाएगी, यहां पर आ जाएगी अगर ए वेक्टर पैरेलल है, ठीक है, ए वेक्टर बी वेक्टर के पैरेलल है, तो ए इंटू बी हमारा जीरो कहलाएगा, ठीक है। और लास्ट पॉइंट हमारे पास डॉट प्रोडक्ट में आया था कि ए डॉट ए यानी कि A vector dot A vector को हम कहलाते कहते हैं मैग्नीट्यूड ऑफ ए स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ और पॉइंट्स होंगे, तो फिफ्थ पॉइंट इसका आ जाएगा, देखो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम, ठीक है, यहाँ पर बात करेंगे एरिया ऑफ पैरेललोग्राम की। जब एरिया ऑफ पैरेललोग्राम आएगा तो हम उसे लिख सकते हैं magnitude of A vector multiply B vector magnitude, ठीक है, ये पूरा मैग्नीट्यूड के अंदर हम इसको कवर कर देंगे। सिक्स्थ पॉइंट इसमें आ जाएगा एरिया ऑफ ट्रायंगल, क्या आ जाएगा, एरिया ऑफ ट्रायंगल। तो एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या हो जाएगा, one upon two into A vector into B vector, ठीक है। और सेवंथ पॉइंट हमारा रहेगा इसमें, अगर देखो यहां पर था A vector dot A vector equal to magnitude of A square, ठीक है, लेकिन यहां पर क्या आ जाएगा, A vector multiply A vector which is equal to zero, ठीक है, ये जीरो के इक्वल कहलाएगा। तो ये था कुछ डिफरेंस, ठीक है, इसको ध्यान से आप समझ लेना, उसके बाद ही क्वेश्चन को करेंगे। तो अब इसके मैं एक्सरसाइज जो है 10.4 को सोल्व करूंगा, ठीक है, तो ध्यान से समझना, जो जो हमने यहाँ पर चीज़ें यूज़ की हैं बस उसी का यूज़ करते हुए हम अगले क्वेश्चंस को करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, फर्स्ट क्वेश्चन में हमें दिया है find magnitude of A vector into B vector if A equal to I minus seven J plus seven K and B equal to three I minus two J plus two K, ठीक है, आपके पास एक गिवन है, तो ए वेक्टर हमारे पास यहाँ पर दिया गया है, उसको सबसे पहले हम नोट डाउन कर लेंगे। ए वेक्टर हमारे पास क्या दिया है, I vector, I unit vector minus seven J plus seven K, ठीक है, और बी वेक्टर हमें दिया है, बी वेक्टर हमारे पास है three I minus two J plus two K, clear है इतना। अब देखो इसका हम मैग्नीट्यूड कैसे निकालेंगे। सबसे पहले आप क्या करो, वेक्टर निकाल लेंगे, ठीक है, यहाँ पर लिख देंगे हम I J and K, clear है इतना। और आपके पास यहाँ पर गिवन है, इसके जो कोफिशिएंट है उसको लिख लेंगे, वन आ जाएगा, यहाँ पर आपके पास माइनस सेवन है और यहाँ पर सेवन है, ठीक है, यहाँ पर है आपके पास थ्री, यहाँ पर इसका कोफिशिएंट माइनस टू है और यहाँ पर प्लस टू है। अब आप सभी जानते हैं यहाँ पर प्लस होगा, यहाँ पर माइनस होगा और यहाँ पर प्लस होगा, ठीक है।
तो अब यहाँ से क्या करेंगे, वेक्टर निकाल लेंगे। तो आई वेक्टर हमारे पास कितना आ जाएगा, आई यूनिट वेक्टर, देखो यहाँ से हम क्या करेंगे, आई को निकाल रहे हैं तो सेवन टू ज़ा, यानी कि ये पूरा का पूरा हमारा क्या हो जाएगा, हाइड हो जाएगा, ठीक है। बचेगा कितना, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, यानी कि माइनस फोर्टीन आया, और साथ में सेवन टू ज़ा फोर्टीन, यहाँ पर भी माइनस है, बीच में माइनस का आता है इसलिए प्लस हो जाएगा, ठीक है, फोर्टीन आ गया। अब हमारे पास यहाँ पर देखो साइन है माइनस का, तो माइनस का साइन लिया, जे वेक्टर आया, साथ में क्या आ जाएगा अब, अब ये हाइड हो जाएगा, हमारे पास बचा ये, तो टू वन ज़ा टू, ठीक है, माइनस थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन। अब हमारे पास यहाँ पर प्लस का साइन आएगा, यानी कि प्लस के, और हमारे पास यहाँ पर कितना बचेगा, अब ये के वाली टर्म तो हाइड हो गई, अब हमारे पास बचा टू वन ज़ा टू, यानी कि माइनस टू आएगा, और यहाँ से कितना आ जाएगा अब थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, यानी कि प्लस ट्वेंटी वन हम यहाँ पर लिख सकते हैं। क्लियर इतना? तो इसके बाद यहाँ पर करेंगे तो सोल्व करने पे हमें ये तो आई जो है हमारा कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, ये तो जीरो बन गया। यहाँ पर देखो तो जे हमारे पास कितना आ रहा है, जे हमारे पास आ रहा है नाइनटीन, यानी कि हम लिख सकते हैं नाइनटीन जे, ठीक है, नाइनटीन जे आ गया। देखो यहाँ पर माइनस है, यहाँ पर भी माइनस, तो दोनों प्लस हो गए। उसके बाद यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, प्लस नाइनटीन के। क्लियर है इतना? हमें निकालना क्या है, magnitude of A vector into B vector, ठीक है। तो वो कैसे निकल जाएगा, अंडर रूट कर देंगे हम और इन दोनों का क्या कर देंगे, होल स्क्वायर, यानी कि 19 का स्क्वायर। जैसे हम ए मैग्नीट्यूड निकालते थे, यहाँ पर ए इंटू बी निकाल रहे हैं, प्लस 19 होल स्क्वायर, तो ये बन जाएगा आपका। जब हम इसको टोटल सोल्व करेंगे तो आपके पास कितना आएगा, ये 722, ठीक है, 722। अब 722 को जब हम अंडर रूट ओपन करेंगे तो आपके पास ये आ जाएगा 19 रूट टू। क्लियर है? तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर सेकंड हमारे पास क्या दिया है, find a unit vector perpendicular to each of the vector A plus B vector and A minus B vector, ठीक है। अब एक यूनिट वेक्टर जो परपेंडिकुलर है एक दूसरे के, perpendicular to each of the vector A plus B और A minus B, where A equal to this and this, B equal to this. Question number two, A vector आपके पास कितना दिया है, three I plus two J plus two k, clear है। और बी वेक्टर आपके पास दिया है I plus two J minus two K, ठीक है। अब यहाँ पर ए प्लस बी निकालो सबसे पहले, क्योंकि ए प्लस बी और ए माइनस बी की बात की गई है। ए प्लस बी आपका कितना आ जाएगा, A vector plus B vector equal to, यहाँ पर इनको ऐड करेंगे तो आपके पास आएगा four I plus four J plus zero, ठीक है। और ए माइनस बी निकाल लेंगे तो ए माइनस बी कितना आ जाएगा, इनको माइनस कर देंगे तो ये आपके पास आ जाएगा two I plus zero J and plus four K, clear है इतना। अब नेक्स्ट काम है हमारा कि A vector plus B vector into A vector minus B vector निकालना है, ठीक है, ये हमें निकालना है। तो यहाँ पर सिंपल सी बात है कि हम आई जे के ले लेंगे और इसके कोफिशिएंट्स को लिख देंगे four four zero two zero four. अब आपके पास यहाँ से क्या निकल जाएगा, सी की वैल्यू, यानी कि मान लो कि ये सी है, ठीक है, सी की वैल्यू हम निकाल रहे हैं तो वो आ जाएगा आपके पास C vector equal to I, यहाँ पर कितना आपके पास फोर, आई को हाइड कर देंगे यानी कि फोर फोर ज़ा सिक्सटीन माइनस जीरो, ठीक है। और यहाँ पर माइनस का देखो प्लस, यहाँ माइनस और ये प्लस, यहाँ पर आ जाएगा माइनस का जे और आपके पास कितना आ जाएगा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन माइनस जीरो, ठीक है, और प्लस के, तो के कितना आ जाएगा जीरो, टू फोर ज़ा एट, क्लियर है इतना। आपके पास कितना आ गया सी वेक्टर, यहाँ से आ गया आपके पास सिक्सटीन आई, यहाँ पर कितना आ जाएगा माइनस सिक्सटीन जे और यहाँ से कितना आ जाएगा माइनस एट के, क्लियर है इतना। अब देखो इतना करने के बाद हमें निकालना क्या है, यहाँ से हम निकाल सकते हैं सी वेक्टर, सी, सी का हम निकाल सकते हैं यूनिट वेक्टर, ठीक है। तो सी यूनिट, सी का यूनिट वेक्टर कैसे निकलेगा, equal to C upon C vector upon magnitude of C. इतना तो आपको जब हमने लास्ट वीडियो में टेन पॉइंट थ्री की थी वहां पर मैंने इसको बता दिया था, ठीक है। अब देखो यहाँ पर सी वेक्टर कैसे निकलेगा, सी वेक्टर आप लोग बिल्कुल इजीली निकाल सकते हैं। सी वेक्टर तो हमारे पास ये टर्म हो जाएंगी, ठीक है। ये आ जाएगा आपके पास sixteen I minus sixteen J minus eight K और यहाँ पर है सी वेक्टर, सी मैग्नीट्यूड। तो मैग्नीट्यूड के लिए हम क्या करते हैं, सिंपली अंडर रूट लगाएंगे और उनका होल स्क्वायर कर देंगे। तो सिक्सटीन का होल स्क्वायर करेंगे तो आपके पास आएगा टू फाइव सिक्स माइन, यहाँ पर प्लस हो जाएगा two five six and plus sixty four, ठीक है।
इस वाले टर्म को तो हम एज it is लिख देंगे, यानी कि यहाँ लिख सकते हैं हम sixteen i minus sixteen j minus eight k divide में क्या कर देंगे, इसका टोटल कर देंगे, तो इसका टोटल आ जाएगा हमारे पास रूट में फाइव सेवन सिक्स। क्लियर है। अब फाइव सेवन सिक्स का हमें पता है कि रूट क्या होगा, ट्वेंटी फोर, तो इसको डायरेक्ट लिख सकते हैं हम sixteen i minus sixteen j minus eight k whole divided by twenty four. ठीक है, अब ट्वेंटी फोर आ गया। अब इसे हम क्या करेंगे, सिंपली सबके साथ बांट देंगे, तो sixteen upon twenty four i minus sixteen j upon twenty four minus eight upon twenty four k. ठीक है, तो यहाँ से इसको हम कट कर लेंगे, तो काटने पे हमें कितना मिल जाएगा यहाँ से, तो ये बन जाएगा आपके पास टू एट ज़ा सिक्सटीन, टू वन ज़ा टू, टू टू ज़ा फोर, टू फोर ज़ा एट एंड टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, यहाँ से टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, यानी कि यहाँ पर भी डायरेक्ट हम टू अपॉन थ्री कर सकते हैं और यहाँ पर एट वन ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, तो आपके पास कितना आ गया two upon three i minus two upon three j minus one upon three k. ठीक है, तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड का आंसर। अब करते हैं हम क्वेश्चन नंबर थर्ड को। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड हमारे पास क्या दिया है, if a unit vector A makes angle pi by three with I pi by four with J and an acute angle theta with K, then find the find theta and hence the components of A. यानी कि आपके पास एक यूनिट वेक्टर ए दिया है, ठीक है, और एंगल बना रहा है आई पे बना रहा है वो पाई बाई थ्री, जे पे बना रहा है पाई बाई फोर। हमें निकालना है एंगल थीटा विद के और साथ में फाइंड करना है कंपोनेंट ऑफ ए। ठीक है, तो देखो क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर है हमारा ये थर्ड। तो क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या बोलता है कि ए वेक्टर आपको दिया है, इसको आप मान लो कि एक्स आई, ठीक है, एक्स आई हम इसको मान लेंगे, प्लस वाई जे वेक्टर इसको मान लेंगे और जेड के वेक्टर इसको हम मान लेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, ये जो एक्स वाई जेड हैं ये इसके कोफिशिएंट हैं, ठीक है, यानी कि हम इसको बोल सकते हैं कि एक्स वाई जेड जो है यहाँ पर हमारे डायरेक्शन रेशियोज हैं। और ए वेक्टर की अगर हम दोबारा से बात करें, ठीक है, ए वेक्टर की अगर हम दोबारा से बात करते हैं तो यहाँ पर हम इसको लिख सकते हैं L I unit vector plus M J unit vector plus N K unit vector. ठीक है, अब ये जो एक्स वाई और जेड है यहाँ पर, ये जो X comma Y comma Z लिया हमने, ये है डायरेक्शन रेशो, ठीक है, क्या है ये डायरेक्शन रेशियो। और L M and N, L M और ये एन जो है ये है डायरेक्शन कोसाइन, ठीक है। ये क्वेश्चन जो है डायरेक्शन रेशियो और कोसाइन पे डिपेंड करता है, क्योंकि आपके पास जो है वो थीटा दिया हुआ है ना, तो उसकी वजह से हमने क्या किया, इसको एल एम एन की फॉर्म में लिया। तो एल इक्वल टू यहाँ से हम लिख सकते हैं कोस थीटा, यानी कि कोस थीटा की वैल्यू आपके पास दी है पाई बाय थ्री, जो हमारे पास कितनी होती है वन बाय टू। क्लियर है इतना। एम आपके पास दिया है कोस पाई बाय फोर, और इसे हम कितना लिख सकते हैं वन अपॉन रूट टू, ठीक है। और एन आपको बोला गया है कि वो हमें निकालना है कोस थीटा इक्वल टू, इसको हम एन ही रखेंगे अभी फिलहाल के लिए क्योंकि ये तो हमें निकालना है। इतना करने के बाद अब हम क्या करेंगे, ए वेक्टर को यहाँ से निकाल लेंगे, ठीक है। तो ए वेक्टर जब हम निकालेंगे तो इसका देखो एक बात और क्लियर क्लियर कर दूं यहाँ पे, अगर हमारे पास, अगर ये ए क्या है, यूनिट वेक्टर है, ए हमारे पास अगर यूनिट वेक्टर है, ठीक है, तो एल स्क्वायर एम स्क्वायर और जो एन स्क्वायर है उसका जो मैग्नीट्यूड होगा वो वन के इक्वल होगा, ठीक है। यहाँ से इसका जो मैग्नीट्यूड होगा ना, यानी कि L square plus M square plus N square हम यहाँ लिख सकते हैं, वो इक्वल होगा वन के। इतना क्लियर है। अब एल आपके पास गिवन है कितना, वन बाई टू, तो यहाँ लिख सकते हैं one by four plus one by four plus N हमारे पास एन स्क्वायर ही है इक्वल टू वन। अब यहाँ पर क्या करो, स्क्वेयरिंग कर दो both side, squaring both side कर देंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा, one by four plus one by four plus N square equal to one, ठीक है। अब हमें निकालना क्या है एन, तो एन स्क्वायर यहाँ पर रखो और बाकी सारी टर्म्स को हम वहाँ शिफ्ट कर देंगे। तो यहाँ पर शिफ्ट करने पे हमें कितना मिल जाएगा ये, सॉरी यहाँ पर हमारे पास था रूट टू, ठीक है, तो रूट टू का बनेगा टू, यहाँ गलती से मैंने फोर लिख दिया था, ये टू आएगा आपके पास। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं one minus one upon two और ये यहाँ पर आ जाएगा minus one by four. Clear है इतना। अब देखो एन स्क्वायर इक्वल टू आपके पास कितना आ जाएगा, एलसीएम आ जाएगा इसका फोर, यहाँ पर बचेगा आपके पास four minus two minus one, ठीक है। तो इसको सोल्व करने पे आपको कितना मिलता है, एन स्क्वायर इक्वल टू मिल जाएगा आपको वन बाय फोर। अब देखो वन बाय फोर है तो एन कितना आ जाएगा आपके पास, यानी कि एन आपके पास आ गया वन बाय टू। तो क्लियर सी बात है कि थीटा हमारे पास कितना आ गया, theta equal to pi by three, ठीक है, यही हमें निकालना था। अब पहली बात तो ये कि आपके पास थीटा सबसे पहले क्या दिया था, आई के लिए हमारे पास पाई बाय थ्री दिया था और जे के लिए हमें पाई बाय फोर दिया था, लेकिन हमें निकालना क्या था के के लिए, तो के का जो हमने निकाल दिया कितना, ये आ गया आपके पास पाई बाय थ्री, ठीक है। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ को।
क्वेश्चन नंबर फोर में हमें दिया है कि show that A minus B into A plus B equal to two A into B, ठीक है। तो हम इसको सबसे पहले लिख लेंगे। ये दिया है आपके पास A vector minus B vector और साथ में है आपके पास into A vector plus B vector equal to two into A vector into B vector, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड को ले लेंगे, ठीक है। तो लेफ्ट हैंड साइड आपके पास क्या है, एल एच एस, ये आपके पास कितनी है उसको हम लिख लेंगे। लेफ्ट हैंड साइड आपके पास दी गई है, अ, A vector minus B vector into A vector plus B vector, ठीक है। यहाँ से देखो जब हम इसका, अ, मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ये आ जाएगा आपके पास ए क्रॉस ए, ठीक है, plus A cross B minus B cross A minus B cross B. Clear है इतना? अब देखो जब हमने क्रॉस प्रोडक्ट का थोड़ा सा बेसिक किया था उस टाइम ए इंटू ए मैंने आपको बताया था कि जीरो होगा, ठीक है। तो इसको हम डायरेक्टली लिख देंगे zero plus A into B as it is रहेगा और ये बी इंटू ए भी एज it is रहेगा, ठीक है। अब देखो इस बी इंटू ए को हम घुमा के लिख सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि अगर हमारे पास ए क्रॉस बी दिया हो तो उसको हम लिखते हैं A, uh, minus B into A, ठीक है। तो इसको क्या लिख देंगे हम, माइनस का ए इंटू बी, ठीक है। और यहाँ पर माइनस कितना आ जाएगा आपके पास, बी इंटू बी यानी कि जीरो, ठीक है इतना। तो आपके पास ये कितना आ गया। अब इसको अगर ध्यान से देखें तो ए क्रॉस बी हम इसको लिख सकते हैं और साथ में इसको क्या लिख सकते हैं हम, प्लस ए क्रॉस बी, ठीक है इतना। तो ये कितना बन गया, जब हम इसको लिखेंगे, करेंगे तो ये बन जाएगा two into A vector plus B vector, ठीक है। यही हमें प्रूव करना था, हेंस प्रूव्ड। क्लियर है इतना। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। देखो क्वेश्चन नंबर फाइव हमारे पास क्या दिया है कि find lambda and mu if two I plus six J plus twenty seven K into I minus lambda J plus mu K equal to zero. Find हमें करना है लैम्डा और म्यू की वैल्यू को, ठीक है। तो आपके पास जो गिवन है सबसे पहले उसको लिख लेंगे हम। क्वेश्चन नंबर है आपका ये फाइव और इक्वेशन है two I plus six J plus twenty seven K, ठीक है, into I plus lambda J plus म्यू के, ठीक है, यहाँ पर है म्यू के, क्लियर है इतना, ये म्यू है, फोर मत लिखना इसको, म्यू है, ठीक है। और ये दिया है हमें इक्वल टू जीरो वेक्टर के। यहाँ से क्या करो, आई जे के की वैल्यू को लिख लो, आई जे के, तो ये आ जाएगा आपके पास two six twenty seven one lambda mu, ठीक है। और यहाँ से इक्वल टू दिया है ये जीरो के इक्वल, तो आपके पास आ जाएगा I unit vector equal to आ जाएगा आपके पास यहाँ से six u sorry six mu minus twenty seven lambda minus j two mu minus twenty seven plus k, और के को अगर हाइड करेंगे तो आपके पास कितना आ जाएगा टू लैम्डा माइनस सिक्स, ठीक है। अब देखो ये बताना है हमें कि इक्वल टू जीरो है, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपके पास कितना, यहां पर हम क्या लिख सकते हैं, equal to zero I plus zero j plus zero k, ठीक है, zero j plus zero k. On comparing, अब हम कंपेयर करवा देंगे इसको, ऑन कंपेयरिंग, तो सिक्स म्यू आपके पास है minus twenty seven lambda equal to हो जाएगा जीरो, और यहाँ पर कितना है आपके पास, ये बन जाएगा कितना, minus two mu minus twenty seven equal to zero, और ये रहा आपके पास लास्ट टर्म क्या थी, ये है two lambda minus six equal to zero, ठीक है। तो अब यहाँ से क्या करेंगे हम, वैल्यूज को निकाल लेंगे। तो देखो म्यू की वैल्यू कितनी आ जाएगी यहाँ पर और लैम्डा की वैल्यू कितनी आएगी, सबसे पहले तो हम फाइंड आउट करेंगे कि कैसे कर सकते हैं। हम यहाँ से क्या कर सकते हैं, म्यू की वैल्यू को निकाल सकते हैं। क्लियर है बात, यहाँ से म्यू की वैल्यू हम आराम से निकाल सकते हैं। तो म्यू की वैल्यू यहाँ से निकालेंगे तो माइनस का टू म्यू और ये बन जाएगा twenty seven equal to zero. आपके पास कितना आ गया, माइनस का two mu equal to minus twenty seven, minus से माइनस कैंसिल हुआ, म्यू की वैल्यू कितनी आ गई, twenty seven upon two. Clear है इतना। अब यहाँ पर देखो टू लैम्डा, यहाँ से लैम्डा की वैल्यू निकल जाएगी, यानी कि टू लैम्डा यहीं रखेंगे और इस सिक्स को हम वहाँ शिफ्ट कर देंगे और लैम्डा आपके पास कितना आ जाएगा, थ्री। अब इन दोनों वैल्यूज को आप यहाँ पर पुट कर सकते हो, तो सिक्स इंटू यानी कि twenty seven upon three sorry two और minus twenty seven into three equal to zero, ठीक है। तो यहाँ से टू थ्री ज़ा सिक्स, ट्वेंटी सेवन को थ्री से करेंगे तो एट्टी वन आएगा, यहाँ भी eighty one which is equal to zero. तो एटी वन, एटी वन तो आपस में कट गया, तो हमारे पास कितना आ गया, जीरो ही आ गया, ठीक है। तो यही हमें प्रूव करना था, हमें वैल्यू फाइंड करनी थी म्यू की और लैम्डा की, तो हमने ये फाइंड आउट कर दी। अब देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर सिक्स।
क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमें बोला गया है कि given that A dot B vector equal to zero and A vector into B vector equal to zero, ठीक है, ए डॉट बी भी जीरो के इक्वल है और ए इंटू बी भी जीरो के equal. What can you conclude about the vectors A vector and B vector. अब देखो ए डॉट बी कब होता है हमारा, जब परपेंडिकुलर हो, और ए इंटू बी कब होता है, जब हमारा वो पैरेलल दिया हो। तो इसको कैसे करेंगे, देखो ये आपके पास क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। अगर हमारे पास इफ ए डॉट बी ये दिया हो तो वो होता है जीरो, ठीक है। अगर ए डॉट बी हमारे पास A vector dot B vector दिया है वो जीरो के इक्वल है, तो हम इसको बोल सकते हैं कि ये ए परपेंडिकुलर बी है, ठीक है, ए परपेंडिकुलर है बी के, इसको दे देंगे हम इक्वेशन नंबर वन। और ए क्रॉस बी की बात करें, अगर ये जीरो के इक्वल दिया है तो हम इसको बोलते हैं कि ये हमारा पैरेलल है बी के, ठीक है, इसको दे देंगे इक्वेशन नंबर सेकंड। अब देखो अगर हमारे पास या तो ए वेक्टर जीरो हो या बी वेक्टर जीरो हो, तभी हम बोल सकते हैं कि ए डॉट बी जीरो के इक्वल है और या फिर ए पैरेलल है बी के, ठीक है। कॉन्ट्राडिक्ट ईच अदर कर देंगे, therefore contradict, sorry contradict each other, therefore A vector and B vector can any vector either A vector and B vector is zero zero vector, ठीक है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं कि जो हमारा मैग्नीट्यूड है ए, ठीक है, वो किसके इक्वल है, जीरो के, और बी मैग्नीट्यूड भी किसके इक्वल है, जीरो के। क्लियर है इतना? तो सिर्फ हमें इस क्वेश्चन में यही प्रूव करना था कि आपके पास जो कंक्लूड कंक्लूजन आएगा ए डॉट बी का, ए एंड बी का, वो क्या आएगा, ठीक है। तो ए भी हमारा जीरो के इक्वल है और बी भी हमारा जीरो के इक्वल है। अब ये कैसे पता चला, क्योंकि ए डॉट बी अगर हमारा जीरो है तो परपेंडिकुलर होगा, ए इंटू बी होगा तो वो पैरेलल होगा, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि अगर हमारे पास ए दी ए जीरो होगा या फिर बी जीरो होगा तभी हम कह सकते हैं कि ए डॉट बी क्या है, परपेंडिकुलर है, और ए, ए इंटू बी जो है, ए क्रॉस बी जो है वो पैरेलल है, ठीक है। तो इस वीडियो में सिर्फ इतना ही लेंगे क्वेश्चन नंबर सिक्स तक ही, और जो नेक्स्ट पार्ट है उसमें हम सेवन से लेकर के जो आगे वाले क्वेश्चन है उनको सोल्व करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.